नमस्कार दोस्तों, आइए अब आपके लिए बेरोजगार युवाओं के लिए बिहार सरकार ने खुशियों का सौगात लाया हुआ है दोस्तों। इस समय पूरे भारत में अगर देखा जाए तो बिहार सरकार ही ऐसी है जो ताबड़तोड़ नौकरियों का बौछार कर रही है। आप देख सकते हैं कि अभी हाल ही में, अभी हाल ही में क्या कल जो है एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है दोस्तों बिहार पुलिस में। बिहार पुलिस दोस्तों याद रखिएगा, बिहार पुलिस की बात हो रही है और इस पुलिस में एसआई के 1275 पद हैं दोस्तों, 1275 पद बहुत ही इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिए। आपके अंडर एक थाना आने वाला है, उसके लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर हम लोग हर रास्ता आपका आसान करेंगे। और मैं बता दूं कि यहाँ पर दोस्तों आप देखिए, आपको साफ-साफ दिख रहा होगा यहाँ पर कि हार्डिंग रोड पटना जो इसका वेबसाइट दिया है W W W dot B P S S C dot B I H dot N I C dot in. दोस्तों बिहार सरकार की यह है, देखिए पुलिस अवर निरीक्षक, पुलिस अवर निरीक्षक दोस्तों, यह वेतनमान देखिए यहाँ पे लेवल छः का लगेगा, लेवल छः समझ रहे हैं ना, ठीक ठाक वेतन आपको मिलने वाला है दोस्तों। और इसके लिए आपको लगना पड़ेगा। देखिए बारह सौ पचहत्तर, एक हज़ार दो सौ पचहत्तर सीटें हैं दोस्तों, और इन पदों पर नियुक्ति हेतु प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी। इसके लिए विज्ञापन संख्या देखिए दो सही दो सही दो हज़ार तेईस, दो बटा दो हज़ार तेईस यहाँ जारी किया जा रहा है। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया पाँच अक्टूबर से स्टार्ट होगी दोस्तों। ऑनलाइन जो प्रक्रिया स्टार्ट होने वाली है पाँच अक्टूबर से स्टार्ट होने वाली है। और मैं बता दूं कि इसमें बहुत सी चीज़ें आपको समझनी होंगी कि बारह सौ पचहत्तर यह सिर्फ वैकेंसी की सीट नहीं है, यह आपके हाथों की लकीर है। इसे पाना आपको अति आवश्यक है दोस्तों। तो ध्यान रखिएगा, लेवल छः का जो है आपको मिलेगा यहाँ पर क्या बोलते हैं वेतन। अब देखिए दोस्तों, अगर हम लोग बात करें तो आप पाएंगे कि इसमें आप देखिए नीचे आइए, यहाँ पर नामांकन करने के भी बारे में दिया हुआ है, काफ़ी चीज़ें हैं। फिर दिया है दोस्तों आवेदन की पात्रता, आवेदन की पात्रता दिया हुआ है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे देखिए आवेदन के लिए पात्रता, आवेदन के लिए पात्रता में आप समझिएगा कि पहले पहल तो भारतीय क्या होना चाहिए, जो आपका आवेदक है वह भारतीय होना चाहिए दोस्तों। और भारतीय होने के साथ साथ ध्यान रखिएगा यहाँ पे बिहार का होने का कोई लफड़ा नहीं है दोस्तों। आप देखिए यहाँ पर जो आवेदन की बात हो रही है, आवेदन के लिए पात्रता भारतीय नागरिक हो, ठीक है ना। आवेदन कौन कर सकता है, ध्यान रखिएगा, तो आवेदन कौन कर सकता है, तो जो भारत का नागरिक हो, यानी जो भारतीय है वो आवेदन कर सकता है दोस्तों। साथ ही साथ जो shaikshik yogyata की बात कर रहा है एक आठ दो हज़ार तेईस, यानी कि अगर आपकी shaikshik yogyata की बात करें, shaikshik yogyata की, तो आप देखेंगे shaikshik yogyata ये कह रहा है कि आप एक अगस्त तक, एक अगस्त 2023 तक किसी भी यूनिवर्सिटी से, किसी भी यूनिवर्सिटी से जो है आप ग्रेजुएशन किए हो, ग्रेजुएशन किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किए हो दोस्तों, यानी कि आपका ट्वेल्व प्लस टू के बाद जो ग्रेजुएशन होता है उसकी योग्यता मांग रहा है दोस्तों। साथ ही साथ उम्र सीमा की गणना अल एक आठ दो हज़ार तेईस से करेगा दोस्तों। और ध्यान रखिएगा, अगर कोई जनरल व्यक्ति है जो जनरल में फाइट करता है, उसके लिए आपका जो मैक्सिमम आयु है दोस्तों 20 से लेकर मिनिमम 20 से लेकर के लगभग मैक्सिमम 40 तक है, सॉरी मैक्सिमम जो है यह 37 तक है, ठीक है। ओबीसी जो है, ओबीसी का 20 से लेकर 40 तक है। एससी और एसटी का देखा जाए तो यह भी 20 से लेकर 42 तक है। महिलाओं के लिए, सभी महिलाओं के लिए 20 से 42 तक चलेगा। और जितने भी थर्ड जेंडर हैं, थर्ड जेंडर हैं, थर्ड जेंडर, उनके लिए दोस्तों भी ओबीसी वाला ही मान्य होगा। तो ध्यान रखिएगा, जो भी इस क्राइटेरिया में आ रहा हो वह लग जाए दोस्तों, क्योंकि मौका बार-बार नहीं मिलता है। समय भी कहता है कि मेरे पास समय नहीं है कि मैं आपको दोबारा समय दूं, इसलिए मौका छूटना नहीं चाहिए दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए, अभ्यर्थियों को दिनांक मैट्रिक अथवा समकक्ष, ये कह रहा है ना कि अभ्यर्थियों की उम्र एक आठ दो हज़ार तेईस तक देखा जाएगा। और किस आधार पे, जो आपका हाई स्कूल का मार्कशीट है उस आधार पर देखा जाएगा दोस्तों। ध्यान रखिएगा, जो हाई स्कूल का मार्कशीट देखिए यहाँ लिखा है कि एक आठ दो हज़ार तेईस तक जो मैट्रिक या समकक्ष प्रमाण पत्र के अनुसार निम्नवत होगी। जैसे इसमें दिया है, अनारक्षित सामान्य कोटि के पुरुषों के लिए न्यूनतम उम्र 20 वर्ष और अधिकतम 37 वर्ष, जो कि मैंने अभी बताया था। तो ध्यान, अनारक्षित का मतलब होता है वही जनरल जो हमने बताया था अनारक्षित, तो आप समझिएगा इनके लिए मिनिमम 20 से 37 वर्ष तक है। और ओबीसी मैंने बताया था कि 20 से लेकर के 40 वर्ष है। एससी एसटी बताया था कि यह 20 से लेकर के 42 तक है। तो वही बातें देखिए यहाँ लिखा हुआ है। और साथ ही साथ अगर कोई सरकारी व्यक्ति है जिसके बच्चे इसमें आ रहे हैं, पूर्व सरकार की बात करें तो उनको 5 वर्ष की छूट दी जाएगी। 5 वर्ष की क्या दी जाएगी? छूट दी जाएगी दोस्तों। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और मैंने बताया भी था, यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पर भूतपूर्व सैनिक की बात हो गई, साथ ही साथ अगर थर्ड जेंडर की बात करें तो उनका भी जो ओबीसी का है वही मान्य होगा दोस्तों, और महिलाओं के लिए जो एस सी एस टी है वही मान्य होगा सबके लिए। फिर देखिए शारीरिक मापदंड की बात कर रहा है, ऊंचाई मापेगा, सीना मापेगा, वजन, लेकिन इनका कोई भी मेरिट नहीं होगी। ऐसा नहीं कि मेरिट में जो है कोई नंबर जुड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। ऊंचाई, सीना और वजन, इनमें से ध्यान रखिएगा महिलाओं का सीना नहीं मापा जाएगा, इसका कोई प्रावधान नहीं है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, आप समझिए इस बातों को बहुत ही बारीकी से मैं सबकी बात कर रहा हूं दोस्तों। और इसमें लिखा हुआ है कि अगर आपको ऊंचाई चाहिए तो ऊंचाई के लिए भी क्राइटेरिया अलग-अलग चेंज है दोस्तों। इसको ऐसे समझिए, इसको हाँ देखिए अब आपको दिख रहा होगा कि यह जो, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ऊंचाई अनारक्षित सामान्य वर्ग पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए न्यूनतम 165, तो सामान्य हो या पिछड़ा जो पुरुष है 165, ठीक है ना। अगर आपसे पूछे कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए न्यूनतम 160 और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए न्यूनतम देखिए दोस्तों 160, तो अत्यंत पिछड़ा वर्ग और न्यूनतम की बात करें तो दोनों में 160 चाहिए सेंटीमीटर, और सभी वर्गों की महिलाओं के लिए न्यूनतम ऊंचाई 155 चाहिए। तो जितने भी वर्ग की महिलाएं हैं दोस्तों, जितने भी महिलाएं हैं उनके लिए न्यूनतम जो होगा, आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर 155 है, कितना है 155 है, और यहाँ पे देखिए 160 एस सी एस टी और अत्यंत पिछड़ा ओबीसी की बात कर रहे हैं, और यहाँ पर ओबीसी और जो अनरिजर्व कैंडिडेट हैं उनके लिए 165। तो 165 बहुत ज़्यादा नहीं होती है दोस्तों, इसके लिए ध्यान रखिएगा। और सीना सिर्फ पुरुषों का मापा जाएगा, जितना सीना होगा, जैसे सामान्य और ओबीसी के लिए अगर 81 है तो फुला करके 5 सेंटीमीटर फुलाने के बाद आपका 86 होना चाहिए। वही चीज़ अगर एस सी एस टी की बात करें तो 79 से लेकर के 84 तक पूछा है। महिलाओं के लिए कोई नहीं है इसका मापदंड। हाँ ऊंचाई है, महिलाओं को 155 सेंटीमीटर होना पड़ेगा दोस्तों, और पुरुषों के लिए 165 जो जनरल और ओबीसी हैं, ठीक है ना। आइए, लेकिन अत्यंत पिछड़े ओबीसी और एस सी एस टी के लिए 160 होना चाहिए। तो यहाँ पे उम्र ऊंचाई का भी बात हमने कर लिया है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं तो आप देखेंगे, देखिए यहाँ पे दिया है ना इक्यासी सेंटीमीटर है तो फुला करके उसको करना है, फुला कर छियासी सेंटीमीटर कर देना है, ठीक है। फुलाने के बाद सीना में कम से कम पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना चाहिए, अगर नहीं हुआ ना तो फिर वो बाहर हो जाएगा। फिर आइए उसके बाद वजन की बात करें तो सभी वर्ग की महिला उम्मीदवारों के लिए न्यूनतम वजन 48, न्यूनतम वजन आप देख रहे होंगे 48 आपको दिखा रहा है न्यूनतम वजन, ठीक है ना। 48 दिखा रहा है कि उससे कम नहीं होना चाहिए। किन्नर कोथी हिजड़ा ट्रांसजेंडर यानी थर्ड जेंडर के अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक मापदंड ओबीसी का जो मापदंड है वही होगा, उनके लिए अलग से कोई प्रावधान नहीं है। अब आइए नियुक्ति की हम लोग प्रक्रिया की बात करते हैं। नियुक्ति प्रक्रिया में थोड़ा सा समझिएगा दोस्तों, यहाँ पर हम लोग अगर नहीं समझे तो फिर आगे चल के दिक्कत होगी। आइए नियुक्ति प्रक्रिया में चलते हैं और नियुक्ति प्रक्रिया में पाएंगे आप कि लिखित प्रतियोगिता होगी दोस्तों। लिखित प्रतियोगिता जो होगी, जो आपकी जो लिखित परीक्षा है, लिखित परीक्षा है ना, ये दो चरण में होगी। एक जो है आपका फर्स्ट चरण, फर्स्ट चरण यानी फर्स्ट और सेकेंड चरण। फर्स्ट चरण में 100 क्वेश्चन होंगे लेकिन मार्क होंगे 200। समझिएगा इस बात को, जिसमें से आपको 30% लाना अनिवार्य है। अगर इससे कम हुआ तो आप क्वालिफाई नहीं करेंगे और दूसरे चरण के लिए आप योग्य नहीं माने जाएंगे। तो पहले चरण में आपको 100 क्वेश्चन में से 200 जो आपका नंबर है उसमें से 60 नंबर कम से कम लाने होंगे। और यह सिर्फ और सिर्फ जीके जीएस का क्वेश्चन होगा दोस्तों। किसका होगा? इसमें जीके होगा और जीएस होगा। अब आइए हम लोग सेकंड की बात करते हैं। तो इसमें जानते हैं, इसमें 100 क्वेश्चन सिर्फ हिंदी से होगा 200 नंबर का, और इसमें भी 30% अगर आप नहीं लाते हैं तो बाहर हो जाएंगे। समझिए, 100 क्वेश्चन 200 नंबर का है, नहीं लाते हैं तो बाहर हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है सारी बातें। लिखित प्रतियोगिता के लिए आवेदन में संग्रहण के उपरांत आवेदन पत्रों की समीक्षा की जाएगी एवं जिन अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र सही पाए जाएंगे उनके लिए लिखित प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लिखित परीक्षा दो चरणों में होगी, यथा प्रारंभिक एवं मुख्य। देखिए दो चरण आ गया ना दोस्तों। आप देखिए लिखित परीक्षा के सभी पत्र बहुविकल्पी होंगे, फोर ऑप्शन, फोर ऑप्शन ध्यान रखिएगा। और यह ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको 100% police, Bihar police की धज्जियां उड़ाने के लिए हमारे जो, अ, जो विद्वान टीचर हैं वो तैयार बैठे हैं दोस्तों, बस आपका सहयोग चाहिए। आप देखिए इसमें प्रथम चरण प्रारंभिक परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा में 200 अंकों के एक प्रश्न पत्र होगा और जिसमें प्रश्नों की संख्या कुल कितनी है, 100 होगी, और अवधि कितनी है, 2 घंटे दोस्तों, 2 घंटे 100 क्वेश्चन। और वो भी जानते किसका, अब देखिए उक्त प्रश्न में सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक मुद्दों से संबंधित चीजें होंगी। सामान्य ज्ञान जीके जीएस की बात कर रहा है, सिर्फ पहला पेपर, तो समझ लो पहले ही जो गांठ बांधेगा ना वही आगे बढ़ेगा। 30% मात्र, 60 नंबर ओनली आपको लाना है, उससे कम लाए तो गए काम से, ध्यान रखिएगा। इसमें लिखा भी है, देखिए 30% से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए असफल घोषित किए जाएंगे।
इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और जो पास हुए, सपोज करिए कि इसमें आप 30% ला दिए, तो आप जानते हैं जितनी सीटें हैं 1275, समझ लीजिए कि 1275 गुणते 20 दोस्तों। अब देखिए पाँच दूना दस और पाँच दो सात चौदह पंद्रह और दो दूना के चार एक पाँच और ये दो इकाई दो, ये पच्चीस हजार पाँच सौ लोगों को बुलाया जाएगा। सोचिए पहले परीक्षा में आप पास हो गए तो पच्चीस हजार पाँच सौ लोग आए, अब बचा दूसरा टेस्ट। तो अब आइए दोस्तों देखिए, अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं तो आप देखेंगे इसमें, आप देखिए यहाँ पे द्वितीय चरण दिख रहा है आप साफ साफ। आप द्वितीय चरण की बात करते हैं तो द्वितीय चरण में दोस्तों आपको मैं दिखाता हूं कि द्वितीय चरण में भी जो लोग, सुनिए दोस्तों आप समझिए इस बात को, यहाँ पे मैं जो बात कर रहा हूँ द्वितीय चरण मुख्य परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने का अवसर प्रदान किया जाएगा। और मुख्य परीक्षा में दो प्रश्न पत्र होंगे। मुख्य परीक्षा में कितने प्रश्न पत्र होंगे? दो प्रश्न पत्र होंगे। प्रथम पत्र 200 अंकों का समान हिंदी का दो घंटे का होगा। दोस्तों ध्यान रखिए, आपको मैंने एक तो बता दिया था प्रथम चरण का। प्रथम चरण में आप 100 क्वेश्चन में 200 नंबर में 60 नंबर अगर लाए, 60 नंबर कम से कम ला दिए, तब आप कहाँ चले गए? द्वितीय चरण के लिए। जब द्वितीय चरण में पहुंचे आप तो द्वितीय चरण में दोस्तों ध्यान रखिए, इसको ऐसे समझिए, आपका ये द्वितीय चरण है ना, इस चरण में आपकी दो परीक्षाएं होंगी। एक 100 क्वेश्चन जो सिर्फ हिंदी विषय से होगा, सिर्फ हिंदी विषय से होगा, और हिंदी ग्रामर, हिंदी साहित्य दोस्तों 100 क्वेश्चन कम से कम मान के चलिए कि 40 से 45 क्वेश्चन साहित्य का होगा तो 65 क्वेश्चन ग्रामर का होगा, इसलिए दोनों पढ़ना पड़ेगा। इसमें भी याद रखिए, देखिए यहाँ पे स्क्रीनिंग कैसे हो रही है, इसमें भी जो 30% लाएगा वही कहलाएगा मुकद्दर का सिकंदर, अन्यथा फिर तो आप हैं ही घर बैठने के लिए। 200 नंबर में 60 नंबर कम से कम जो लाएगा वो होगा मुकद्दर का सिकंदर, और वो पहुंचेगा इसके भी दूसरे प्रश्न पत्र में। देखिए अनिवार्य होगा। अब देखिए उन्हें अगर नहीं लाते उन्हें अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। आगे बढ़ते दोस्तों, अब जो दूसरा प्रश्न पत्र होगा उसमें आपका विज्ञान होगा, है ना, विज्ञान होगा, आपकी पॉलिटी होगी, आपका जियोग्राफी होगा, हिस्ट्री होगा दोस्तों, हिस्ट्री होगा, इकोनॉमिक्स होगा, ठीक है ना, मैथ होगा और रीजनिंग होगा दोस्तों। ये सारी चीज़ें इसमें होंगी। इवन आप देखेंगे आगे तो इसमें इतिहास दिया हुआ है, उसके बाद देखिए भारतीय भूगोल, गणित एवं मानसिक योग्यता जांच से संबंधित देसी प्रश्न पत्र में दिया जाएगा। इसको आगे मैं बताता हूँ। यह भी दोस्तों 200 नंबर का होगा। आइए देखते हैं कैसे होगा। आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, जब आप पहले चरण में पास होके दूसरे चरण के हिंदी में जब पास हो गए तब यहाँ पे पहुंचे आप द्वितीय प्रश्न पत्र। आप देखेंगे इसमें इसमें आप देख लीजिए कि किस तरीके से स्क्रीनिंग की जा रही है और बहुत आसान मत समझिएगा चीज़ों को, आसान तभी संभव है जब आप यहाँ जुड़े रहेंगे। द्वितीय प्रश्न पत्र में आप देख रहे हैं दोस्तों कि भारतीय भूगोल, आप देख रहे हैं ना, गणित, मानसिक योग्यता, विज्ञान, समान विज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास, इन सबसे होगा। इसमें भी कुल प्रश्नों की संख्या 100 होगी एवं परीक्षा दो अवधि की, दो घंटे की होगी, पूर्णांक 200 का होगा। यानी कि पहले 200 में 60 नंबर ला के आप पास हुए तो दूसरे 200 में पहुंचे, फिर 60 नंबर ला के आप पास हुए। अब तीसरे में भैया देखिए आप यहाँ पर, अच्छा दूसरे में जब पास हो जाएंगे ना तब तीसरे में आप बैठने योग्य होंगे। हालांकि परीक्षा एक ही दिन हो सकता है तो दोनों देंगे आप। आप समझिए दोनों चरणों की परीक्षा में प्रत्येक गलत उत्तर के लिए पॉइंट टू, पॉइंट टू का मतलब समझिए, जैसे पॉइंट फाइव होता है ना, तो पॉइंट फाइव को हम कहते हैं कि भाई फिफ्टी परसेंट जो है, या एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन पर एक उत्तर अगर गलत होता तो एक नंबर कट जाएगा। पॉइंट टू फाइव को क्या कहते हैं भाई कि चार प्रश्नों पर अगर एक गलत होता है तो एक उत्तर कट जाएगा। उसी तरह देखिए पॉइंट टू है यहाँ पर और पॉइंट टू फाइव होता है, पॉइंट टू मतलब ट्वेंटी समझ लीजिए इसको ना, तो पाँच, पाँच उत्तर पर एक गलती में माइनस हो जाएगा। अब देखिए उत्तर पुस्तिका को दो प्रतियों में होगी, जिसकी एक प्रति आयोग के पास सुरक्षित रख ली जाएगी। मुख्य परीक्षा, मुख्य लिखित परीक्षा के आधार पर रिक्तियों के छह गुना, जब आप इधर पास हुए और मुख्य परीक्षा में छह गुना अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। यानी कि आप समझिए कि बारह सौ पचहत्तर में जब हम बीस का गुणा किए थे तो टोटल पच्चीस हज़ार पाँच सौ लोग आए थे। अब जब छः गुना की बात करेंगे तो गुणते छः न करेंगे तो इसमें भी स्क्रीनिंग होगी दोस्तों। आप देख सकते हैं ये हो गया जीरो और ये हो गया फाइव, ये हो गया इतना और छः के हम छः, लगभग मान के चलिए कि आपका सात, लगभग साढ़े सात हजार लोग बुलाए जाएंगे, साढ़े सात हजार लोग बुलाए जाएंगे दोस्तों। आप इसको समझिए ऐसे। अब आगे बढ़ते हैं, तृतीय चरण में चलते हैं, क्योंकि अब यहाँ पास हो गए तो छः गुना लोग, यानी दोनों मुख्य परीक्षाओं में पास होने के बाद छः गुना लोग आपको बुलाए गए हैं। अब देखिए आता है तृतीय चरण, जिसे हम कहते हैं शारीरिक योग्यता दक्षता। शारीरिक योग्यता की हम लोग बात करें तृतीय चरण में, तो आप देखिए इसमें आपका राह जो है ना, यहाँ पर बहुत आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप समझिए कि जब आप रिटर्न निकाल लेंगे तो यहाँ भी कर लेंगे। देखिए शारीरिक योग्यता दक्षता की बात कर रहे हैं तो अब इसमें देखिए दौड़, दौड़ पकड़िएगा दोस्तों, जो पुरुष वर्ग है, पुरुष वर्ग है उसके लिए लगभग देखिए छः मिनट तीस सेकेंड में एक दशमलव छः किलोमीटर दौड़ना है, एक मील कहिए, यानी कि ये पुरुष जो है छः मिनट तीस सेकेंड में एक दशमलव छः किलोमीटर दौड़ेंगे। और साथ ही साथ सभी कोटि के पुरुषों की बात हो रही है और यहाँ पे सभी कोटि की महिलाओं के लिए एक किलोमीटर दौड़ना है दोस्तों। कितने घंटे में, तो कितने मिनट में, तो छः मिनट में। तो याद रखिए एक किलोमीटर महिलाओं के लिए, मेरी शेरनियाँ, एक किलोमीटर बहुत तो है नहीं, आप यूं ही छलांग मारते निकल जाओगे हिरनियों की तरह, और हमारे शेर चीता की तरह निकल जाएंगे, दौड़ तो यूं ही निकल जाएगा दोस्तों। ऊंची कूद पे चलते हैं दोस्तों, ऊंची कूद, ऊंची कूद में जानते हैं सिर्फ और सिर्फ चार फीट ऊंचाई, इतनी ऊंचाई जैसे आपके यहाँ तक ऊंचाई रहेगी और उसको डाक जाना है। क्या करना है, डाक जाना आप कर जाओगे। तो ये सभी कोटि के पुरुषों के लिए चार फीट से कम कूदने पर बाहर कर दिए जाएंगे और महिलाओं के लिए तीन फीट है दोस्तों। अगर ऊंची कूद की बात करें तो चार फीट जो मेल हैं उनके लिए और थ्री फीट, तीन फीट जो आपकी फीमेल हैं उनके लिए है दोस्तों। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए दौड़ की बात हो गई, ऊंची कूद की बात हो गई, लंबी कूद, लंबी कूद में बारह फीट से कम कूदने वाले पुरुष बाहर हो जाएंगे। याद रखिए बारह फीट और महिलाओं के लिए नौ फीट है दोस्तों। पुरुषों के लिए बारह फीट, महिलाओं के लिए नौ फीट। अब देखिए गोला फेंक है, गोला फेंक में सोलह फीट सभी पुरुष की बात हो रही है और महिलाओं के लिए दस फीट की बात हो रही है। सोलह फीट दस फीट, एकदम आज अभी इसी वक्त से तैयारी में लग जाओ दोस्तों। गोला ले लो, फेंकना शुरू कर दो। आपको दौड़ना भी है, ऊंची कूद है, लंबी कूद है, गोला फेंकना है। ये चार काम जब फिजिकली कर लेंगे तब आप मुख्य परीक्षा के बाद शारीरिक परीक्षा में भी सफल माने जाएंगे। अब देखिए किन्नर की बात करें तो ये सारी की सारी बातें आप समझिएगा, जितना ओबीसी पुरुषों की बात हो रही है तो किन्नर पुरुष ओबीसी पुरुष में चले जाएंगे और किन्नर महिलाएं ओबीसी महिलाओं के साथ कंधे से कंधा मिला करके अपनी नौकरी को पक्की करेंगी दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए मेधा सूची एवं नियुक्ति की अनुशंसा, तो ये देखिए यहाँ पर पहले से ही इसमें लिखा जा चुका है कि यहाँ पर आरक्षण का पूर्णतः पालन किया जाएगा और उसके बाद shaikshik yogyata को समान होने की दशा में उन दो, अगर मान लीजिए कोई दो व्यक्ति हैं और दोनों की मेरिट एक समान है तो उनकी आयु देखी जाएगी। आयु देखने के बाद जो उसकी आयु अधिक होगी उसको लिया जाएगा दोस्तों। आगे देखिए, अब देखिए यहाँ पर रिक्तियों की संख्या दिया हुआ है, रिक्तियों की संख्या जो कि सबसे जरूरी है जानना, ठीक है। आइए देख लेते हैं रिक्तियों की संख्या दोस्तों, और इसमें अगर नहीं देखे तो बाद में बड़ी समस्या होती है। आज अभी आप लोग देख लीजिएगा, इसको ध्यान से देखिएगा। पदनाम दिया है, आरक्षण कोटि दिया। देखिए अनुसूचित जाति की दो सौ पचहत्तर सीटें हैं, अनुसूचित जनजाति की सोलह सीटें हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की दो सौ अड़तीस और पिछड़ा वर्ग का एक सौ सात है दोस्तों, और पिछड़े वर्गों में महिला का बयासी है, अनारक्षित का चार सौ इकतालीस है। इसे कभी ना आप ये मत समझिए कि किसी एक वर्ग का इस पे, इस पे ये सब लड़ सकते हैं, जितने लोग हैं इन सीटों पर सबकी लड़ाई संभव है दोस्तों। आर्थिक रूप से ई डब्ल्यू एस इसे बोलते हैं दोस्तों, क्या बोलते हैं? ई डब्ल्यू एस, यह जो है 111 है। ई डब्ल्यू एस कितना है? 111। अच्छा देखिए, इन सारे में से 35% सीटों पर महिलाएं रिजर्व रहेंगी। महिलाओं के लिए जैसे आप 275 का 35 निकालेंगे छाछठ, 16 का 35 निकालेंगे कम से कम 4, 238 का 75, 107 का 38, 82। देखिए ये क्या है, पिछड़े वर्गों की महिला, तो महिला ही है तो महिलाओं के लिए कोई, भाई महिलाओं के आरक्षण थी, महिलाएं ऑलरेडी हैं तो महिलाओं में महिलाओं का आरक्षण तो मिलेगा नहीं। फिर देखिए जो अनारक्षित है उसमें भी एक सौ तिरपन पद महिलाओं के अनारक्षित में आएगा, इसमें महिला फाइट करेंगे, इसमें पुरुष करेंगे। आर्थिक रूप से कमजोर 111 है तो इसका 34 हो जाएगा दोस्तों। ट्रांसजेंडर के 5 हैं तो पांचों के 5 हो जाएंगे। इस प्रकार दो बारह सौ पचहत्तर में लगभग तीन सौ अड़सठ महिलाओं के लिए पद आरक्षित है। और इधर आप देखेंगे स्वतंत्रता सेनानी के पोता पोती नाता नतनी के लिए आरक्षित महिलाओं के लिए 35% निकालने के बाद देखिए 4 है टोटल, उसमें से एक महिला अनिवार्य होनी चाहिए। इसमें 4 है तो एक महिला होनी चाहिए, 3 है तो एक महिला होनी चाहिए, 9 है तो 3 महिला होनी चाहिए। आप देख रहे हैं ना अनारक्षित वाले में 9 है 3 महिला, और यहाँ पे देखिए 2 है तो एक महिला होनी चाहिए। इस प्रकार 22 जो है, जो स्वतंत्रता सेनानी उनके नाती पोता आप नतनी पोती की बात करेंगे उनके लिए है। आगे बढ़ते देखिए ये, ये चार्ट ना आप लोग नोट कर लीजिएगा, बाद में ये नहीं कहिएगा कि हम लोगों को पता नहीं था। चलिए दोस्तों अब देखिए आरक्षण की बात करें तो यहाँ पर जो पहले से आरक्षण उन्नीस सौ बानवे वाला और उन्नीस सौ इक्यानवे वाला बिहार अधिनियम जो था इन दोनों के साथ होगा। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया महिलाओं के लिए प्रावधान अलग से किया गया है। महिलाओं के लिए क्या किया गया, अभी मैंने बताया ना कि 35% जो पद है ना प्रत्येक आरक्षण कोटि में अलग से उनके लिए तय कर दिया गया। महिलाओं का ऐसे तो है लेकिन सारे आरक्षण कोटि में 35% पद को कर दिया गया है जो है तय। उसके बाद देखिए बिहार राज्य के स्वतंत्रता सेनानियों के पोता पोती के लिए अभी मैंने बताया था जो है इसमें दिया हुआ है पूरा। बिहार राज्य के किन्नर कोथी हिजड़ा ट्रांसजेंडर के लिए मैंने बताया था कि जो आपका ओबीसी का कार्यक्रम है उसी के आधार पर काम होगा। उसके बाद देखिए आरक्षण का लाभ केवल बिहार राज्य के मूल निवासी, देखिए ये बात पकड़ने वाली है। देखिए अब यहीं पर आपका जो है कार्यक्रम फंसता है कि सर ये क्या होगा, और हम लोग अलग-अलग बताते हैं। अब आप चैनल के माध्यम से समझ जाएंगे कि आरक्षण का लाभ ले कौन सकता है। अभी जो मैंने बताया उसका लाभ दोस्तों सिर्फ और सिर्फ केवल बिहार राज्य के मूल निवासियों को ही अनुमान्य होगा। ये लाइन पूरा नोट कर लीजिएगा, दोबारा पूछने की जरूरत ना पड़े। अर्थात अप्लाई तो हम सभी लोग करेंगे, लेकिन आरक्षण की जब बात होगी तो वो सिर्फ किसके लिए होगा मान्य, तो बिहार के जो निवासी होंगे। अन्य राज्यों के आरक्षण कोटि के अभ्यर्थियों की गणना अनारक्षित कोटि के अभ्यर्थियों के रूप में की जाएगी, चाहे वो यूपी का ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, कोई भी हो, उन सब की गणना की तो जाएगी लेकिन अनारक्षित में की जाएगी तथा अन्य अर्हताएं लागू होंगी। जैसे शारीरिक मापदंड सेम रहेगा, लिखित परीक्षा सेम रहेगा, बस आपको आरक्षण नहीं मिलेगी। कट ऑफ की तिथि देखते हैं दोस्तों। कट ऑफ की तिथि आपकी देखिए इसमें दिया हुआ है कि आयु सीमा, shaikshik yogyata, अन्य अर्हता एवं अनुभव, बिहार सरकार के सरकारी सेवक होने का प्रमाण पत्र एवं भूतपूर्व सैनिकों की गणना के लिए कट ऑफ तिथि 1 अगस्त 2023, ध्यान रखिए, निर्धारित की जाती है। अर्थात जो एक हज़ार दो हज़ार तेईस है ना, 1 अगस्त 2023, वहीं से गणना की जाएगी दोस्तों। अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट टॉपिक की, नेक्स्ट पॉइंट की, तो इसमें देखिए आपका, इसमें यहाँ, यहाँ समझिए, बस लास्ट होने वाला है, चिकित्सीय जांच, चरित्र एवं पूर्ववृत्त सत्यापन। तो कुल मिलाकर इसमें साफ-साफ लिखा है कि किसी भी दशा में अगर कोई भी कमी पाई जाती है तो अभ्यर्थी का निरस्त आवेदन निरस्त किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया देख लीजिए तो उपरोक्त पदों पर चयन हेतु ऑनलाइन आवेदन के लिए वेबसाइट आप एकदम देख लीजिए W W dot B P double S C B H B I H N I C dot in पर विस्तार से बताया गया है। सभी अभ्यर्थियों को निर्धारित मूल्य परीक्षा शुल्क के रूप में ऑनलाइन आवेदन पत्र क्रय करना होगा। आवेदन पत्र का मूल्य ऑनलाइन भुगतान के माध्यम से प्राप्त किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र के मूल्य का भुगतान करना अनिवार्य होगा। कुल मिलाकर आपको खरीदना है क्या, पे इसका फार्म खरीदना है दोस्तों, इसका फॉर्म क्या करना है, खरीदना है। बिहार राज्य के मूल निवासी, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, शैक्षणिक रूप से कमजोर वर्ग की बात जो कर रहा है, अनारक्षित की बात नहीं कर रहा है, एवं अनारक्षित वर्ग के पुरुष अभ्यर्थियों एवं राज्यों के बाहर जितने भी लोग हैं सबके बारे में देखिए बताया किसका कितना लगेगा, कैसे कटेगा, क्रेडिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से, ये सारी बातें। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के लिए आवश्यक दिशा निर्देश आपको आवेदन पत्र के ऊपर ही मिल जाएगा। अगर कोई गलती होती है तो आपका आवेदन पत्र निरस्त माना जाएगा। फिर आप इसी माध्यम से, आप इसी वेबसाइट के माध्यम से ही इसको भर सकते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। और भर्ती के अंतिम चरण के पूर्ण होने तक आयोग अभ्यर्थी से उसी मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी व संवाद करेगा जो पंजीकरण के समय दिया गया था। तो ऐसा करिएगा, जो पंजीकरण कराइएगा वो कभी ऐसा ना हो कि बंद हो जाए, खो जाए। याद रखिएगा इस चीज़ को, मोबाइल बचा के रखिएगा दोस्तों। एसएमएस के माध्यम से भी आपको सूचना पहुंचेगी, यह भी बताया जा रहा है दोस्तों। आवेदन पत्र भरने के पूर्व अभ्यर्थी को सुनिश्चित कर लेना होगा, कर लेंगे कि विज्ञापन के अनुसार सभी पात्रता पूर्ण करते हैं। अगर कुछ भी गलती हुई तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। आवेदन पत्र में यदि आवेदक गलत आरक्षण कोटि प्रविष्ट करते हैं उनकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। मतलब कुछ भी गलती होगा तो आपकी उम्मीदवारी नष्ट कर दी जाएगी दोस्तों, आप बाहर हो जाएंगे। इसलिए फार्म भरते समय कोई गलती नहीं होनी चाहिए। देखिए, फोटो एवं हस्ताक्षर के संबंध में दिए गए निर्देश का पालन करना न करने की स्थिति में भी ऑनलाइन आवेदन जो है वो ख़त्म कर दिया जाएगा। इस तरीके से आप देखिए, त्रुटिपूर्ण नहीं होना चाहिए। भरने की अंतिम तिथि दिया है पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस, एकदम भूलिएगा नहीं अंतिम तिथि। कुछ लोग ना अंतिम तिथि का इंतजार करते हैं, तो इंतजार करने वाले वही पाते हैं जो प्रयास करने वाले छोड़ जाते हैं। तो ध्यान रखिए दोस्तों, ये पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस से पहले उठ जाइएगा, जग जाइएगा और आवेदन करके तब सारी तैयारियां शुरू करिएगा। इसमें कोई विस्तार नहीं किया जाएगा। डाक या अन्य माध्यमों से भेजे गए आवेदन में सुधार के अनुरोध पर विचार नहीं किया जाएगा, यानी डाक से आप भेजेंगे तो उस पर कोई विचार नहीं किया जाएगा दोस्तों। और देखिए, उम्मीदवारी रद्दीकरण में वही है कि फोटो मैच नहीं किया, सिग्नेचर मैच नहीं किया, भुगतान नहीं किया, गलत विवरण भर दिया, मापदंड नहीं सही किया, तो ये सारी बातों पर आपका आवेदन रद्द कर दिया जाएगा। फिर उसके बाद देखिए ये लास्ट हुआ दोस्तों, यहाँ पर बिहार अवर सेवा आयोग बिहार पटना अध्यक्ष साहब का हस्ताक्षर की बात हो रही है। इस तरीके से दोस्तों पूरी सूचना मैंने पॉइंट बाय पॉइंट बता रखा है। अब किधर से भी कोई भी गलती हुई तो इसकी जिम्मेदारी दोस्तों आपको स्वयं लेनी होगी। मैं कह रहा हूँ जाग जाइए, उठ जाइए, क्योंकि समय के पास इतना समय नहीं है कि दोबारा समय दे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।